हेलो दोस्तों दोस्तों अगर आपने भी ट्वेल्थ पास कर लिया है और आपका सपना है कि आप आगे चल के अपना करियर डॉक्टर के फील्ड में बनाना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे ज़रूरी होता है कि आप MBBS Course को करें। उससे भी ज़रूरी ये होता है कि आपको पता होना चाहिए कि MBBS Course क्या होता है, उसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, MBBS Course कितने साल का होता है, MBBS Course में एडमिशन के लिए कौन सा एंट्रेंस एग्ज़ाम को आपको देना पड़ता है और MBBS Course यदि आप कर लेते हैं तो आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है, इन सब के बारे में पूरे डिटेल्स में आज हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यह एक बैचलर कोर्स है जिसे करने के बाद आप डॉक्टर की उपाधि आपको मिल जाती है। मतलब यह कोर्स करने के बाद आप डॉक्टर बन जाएंगे और डॉक्टर के रूप में अपनी विभिन्न भूमिका को निभा पाएंगे। जैसा कि हम जानते हैं कि एक डॉक्टर सबसे महत्वपूर्ण काम होता है स्वास्थ्य को बनाए रखना या फिर किसी प्रकार की कोई भी बीमारी होने पर उसे ठीक करना होता है। एक डॉक्टर ही मानव शरीर के रोग, विभिन्न बीमारियों और चोट, दर्द आदि की निदान और प्रदान प्रचार करता है। तो दोस्तों अगर आपका भी सपना है कि आप एक डॉक्टर बने तो उसके लिए MBBS Course आपको करना ही पड़ता है। तो दोस्तों आइए बात कर लेते हैं कि MBBS Course क्या होता है। दोस्तों एमबीबीएस जिसका full_form होता है bachelor of medicine and bachelor of surgery. यह एक ऐसा मेडिकल अंडर ग्रेजुएट कोर्स है जो स्टूडेंट को डॉक्टर या फिर सर्जन बनने के सपने को साकार करता है। मेडिकल फील्ड में एमबीबीएस डिग्री सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। यह एक अंडर ग्रेजुएट डिग्री है जो आपको मरीज़ का इलाज कर सकने की क्षमता और अनुमति को प्रदान करता है। यह कोर्स के दौरान आपको विस्तार में मानव शरीर से होने वाली बीमारियों और उनके इलाज में आपको पढ़ाया जाता है। तो आइए बात कर लेते हैं कि MBBS Course करने के लिए आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए। तो दोस्तों अगर हम बात करें MBBS Course की योग्यता के लिए तो सबसे पहले आप ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। ट्वेल्थ में आपका 50% मार्क होना चाहिए। यदि आप एस टी एस सी हैं तो आपको वहाँ पे कुछ छूट दी जाती है। ट्वेल्थ में आप पी सी बी सब्जेक्ट से पास होने चाहिए, यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। या आपकी उम्र यानी कि आपकी आयु सीमा 17 से 25 वर्ष के बीच में आपकी आयु होनी चाहिए। यदि आप AIIMS एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद MBBS Course करना चाहते हैं तो आपका पर साठ परसेंट मार्क होना अनिवार्य होता है वहाँ पे। तो आइए बात कर लेते हैं कि MBBS Course कितने साल का होता है। तो MBBS Course की अगर हम बात करें तो एमबीबीएस पूरे साढ़े पाँच साल का कोर्स होता है, जिसको दो भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें साढ़े चार साल का स्टूडेंट को विषय का अध्ययन कराया जाता है और अंतिम वर्ष में आपको सभी स्टूडेंट को इंटर्नशिप एक साल का दिया जाता है। तो आइए बात कर लेते हैं कि आप MBBS Course में एडमिशन कैसे ले सकते हैं, इसका एडमिशन प्रोसेस क्या है। तो दोस्तों अगर हम बात करें एमबीबीएस कोर्स के एडमिशन प्रोसेस की, तो दोस्तों आप MBBS Course में तीन तरह से एडमिशन ले सकते हैं। पहला है कि आप नीट एग्ज़ाम को क्लियर करके MBBS Course में एडमिशन ले सकते हैं। इंडिया के सभी प्राइवेट और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में MBBS Course में एडमिशन के लिए नीट एग्ज़ाम हर साल आयोजित किया जाता है, जिस एग्ज़ाम को क्लियर करने के बाद आप किसी भी गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट MBBS कॉलेज में आप जाके एडमिशन ले सकते हैं। दूसरा यह है कि आप चैम्बर एग्ज़ाम दे के आप MBBS Course में एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन ये इसमें यह है कि आप ये सिर्फ पौंडीचेरी के लिए ये एग्ज़ाम आयोजित किया जाता है। तीसरा यह है कि आप AIIMS के एग्ज़ाम को देकर MBBS Course में एडमिशन ले सकते हैं, लेकिन इसमें प्रॉब्लम यह है कि यह सिर्फ एग्ज़ाम दिल्ली के लिए आयोजित किया जाता है। तो आइए बात कर लेते हैं एमबीबीएस डॉक्टर यदि आप बन जाते हैं तो आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है। तो दोस्तों, अगर आप एक गवर्नमेंट विभाग में यदि आप जॉब करेंगे MBBS Course करने के बाद तो लगभग सत्तर से एक लाख, सत्तर हज़ार से एक लाख रुपए तक आपको सैलरी मंथली मिलेगी। यदि आप एक प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जॉब करेंगे तो लगभग आपको एक लाख प्रति मंथ सैलरी वहाँ पे लगभग आपको मिलती है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी कि MBBS Course क्या होता है, इसकी सैलरी कितनी होती है, योग्यता इसके लिए क्या होना चाहिए, एज लिमिट क्या होती है। I hope ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर ले, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।